सब्सक्राइब कीजिए Technical Deepak चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो गाइस, आप अपने Instagram अकाउंट को ओपन करते हैं। उसको ओपन करने के बाद आप सिंपली से इस चैट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, मैसेज वाले, और आप किसी की भी प्रोफाइल में चले जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं मैं इनकी प्रोफाइल में चला गया हूँ और इनकी प्रोफाइल में आने के बाद यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं चैट करता हूँ, यानी कि मैं इनके पास मैसेज भेजता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर लिख के भेजा हाय, तो मैंने यहाँ पर इनके पास हाय लिखकर भेजा, तो वहाँ से हेलो, इस तरह से आप हेलो हाय कुछ भी लिखकर भेजते हैं। भेजने के बाद यहाँ पर आप इस चैट को डिलीट करते हैं, लेकिन डिलीट करने का ऑप्शन नहीं मिलता। तो आप क्या कहते हैं, यहाँ पर आप जाते हैं वापस और पूरा का पूरा जो चैट होता है उसी को आप इस तरह से डिलीट कर देते हैं। डिलीट करने के बाद यहाँ पर आपको कन्फ्यूजन रहता है कि क्या वो चैट मैंने डिलीट किया था। आप बाद में सोचते हैं कि ये चैट मैंने डिलीट किया था या जो उधर से रिप्लाई दे रहा था उसने ये चैट मेरा डिलीट किया था। तो आपको ये कन्फ्यूजन रहता है और आपको नहीं पता कि ये चैट किसने डिलीट किया था, आपने या उसने। और आपके जो कुछ कीवर्ड हैं जो आपको ज़रूरत है, जो आपने कुछ चैट किया था उसमें से आपको कोई ऐसे शब्द आपने चैट में लिखे थे जो आपको बहुत ही ज़रूरी थे और, और आप उनको रिकवर करना चाहते हैं, तो फिर इस वीडियो को देखते रहना। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Instagram अकाउंट पर कोई भी चैट करते हैं, कोई भी मैसेज भेजते हैं और उसका उसे आप डिलीट कर देते हैं या कोई और डिलीट कर देता है, तो उसका आप कैसे उसे रिकवर कर सकते हैं, तो यही बताने वाला हूं। तो उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि Instagram से रिलेटेड ऐसे ही वीडियो आपको इस चैनल पर मिलते रहते हैं। और अगर अभी तक आपने हमें Instagram पर फॉलो नहीं किया तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा यूजर नेम है Deepak Dubey टू मिलियन। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों जगह पर आपको लिंक मिल जाएगा। आप कहीं से भी हमारे Instagram अकाउंट पर आ सकते हैं, नहीं तो आप Instagram में सर्च भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको जब आप कोई भी चैट यहाँ पर करते हैं और वो डिलीट हो जाती है तो आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है। आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको आना है और फिर से आपको यहाँ पर चैट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और जिसके साथ आपने चैट की थी उसका नाम यहाँ पर सर्च करना है। जैसे मैं यहाँ पर नाम सर्च करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं जैसे किसी का भी पास ले लेता हूँ, जैसे मैंने इनके पास चैट किया है, इस तरह से मैंने यहाँ पर लिखा है। यहाँ पर देख सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पर हाई लिखा और सेंड कर दिया, तो यहाँ पर अब ये आ चुका है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, उन्हीं की प्रोफाइल में आना है यहाँ पर इस तरह से, और इस तरह से आने के बाद आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेना नहीं मालूम तो आपको ऊपर इस तरह से करना है और यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीनशॉट लिखा हुआ आपको मिल जाएगा डाटा के नीचे। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको प्रोफाइल में चले जाना है। प्रोफाइल में आने के बाद आपको इतना तो मालूम ही होगा। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। इन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर आपको नीचे देखना है, यहाँ पर लिखा हुआ है हेल्प, यहाँ पर हेल्प के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। हेल्प के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है report a problem. Report a problem का हिंदी मतलब भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, क्योंकि आप लोगों को, बहुत लोगों को हिंदी मतलब नहीं पता होता है। तो इसका ये मतलब होता है कि जो आपकी प्रॉब्लम है, जो आपकी मतलब समस्या है, उसे यहाँ पर आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर क्लिक करना है। और फिर यहाँ पर आपको रिपोर्ट ए प्रॉब्लम का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखने को दो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। एक तो यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पर एक गैलरी का ऑप्शन मिल जाएगा। और यहाँ पर ऊपर आप क्या लिखा हुआ है यहाँ पर ये भी पढ़ लिए, सॉपेच में बताइए कि क्या हुआ है या क्या काम नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर गैलरी का जो ऑप्शन दिया है आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो आपने स्क्रीनशॉट लिया था उस स्क्रीनशॉट को आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने सेलेक्ट कर लिया है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर आपको थोड़ा ऐसे लिखना है। यहाँ पर जैसे मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ इस तरह से आपको यहाँ पर लिखना है। जैसे यहाँ पर आपको लिखना है जो भी आपको लिखना है, जैसे आपकी चैट डिलीट हो गई है तो यहाँ पर आपको लिखना है, यहाँ पर पहले आपको लिखना है प्लीज़ Instagram टीम, यहाँ पर लिखना आपको है प्लीज़ Instagram टीम, इस तरह से लिखना है। और फिर आपको यहाँ पर, या फिर आप यहाँ पर लिख सकते हैं डियर Instagram टीम, इस तरह से आप कुछ भी लिख सकते हैं। और फिर उसके बाद में यहाँ पर आपको नीचे अपनी समस्या लिखनी है, आप ऐसे लिख सकते हैं यहाँ पर मैसेज, यहाँ पर आप लिख सकते हैं मैसेज, यहाँ पर आप जो भी यहाँ पर लिख सकते हैं मैसेज, यहाँ पर लिख सकते हैं आप चैट, जो भी लिखना चाहें मैसेज चैट, जिस तरह से आपको अच्छा लगे। यहाँ पर आपको लिखना है कि मेरी डिलीट हो चुकी है मैसेज या चैट कहना मेरी डिलीट हो चुकी है, यहाँ पर आपको लिखना है। हिंदी इंग्लिश आप जिस भाषा में लिखना चाहें लिख सकते हैं। लिखने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर जैसे मैं आपको केवल समझा रहा हूँ, फिर आपको यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो मैं यहाँ पर अभी आपको बता देता हूँ, आपके द्वारा रिपोर्ट किया जाए सही समस्या संबंधित डिजिटल खाते को इस ऐप के बारे में जानकारी स्वच्छ रूप से इस रिपोर्ट को शामिल हो जाएगी ताकि समस्या समझने में हल मदद मिले। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है यदि एक टेबल बंद टेबल बंद देते हैं तो किसी भी समस्या का पूर्ण लागन डाइटिंग और भेजना निर्णय हम उद्देश्य रिपोर्ट की जानकारी का उपयोग करें। और यहाँ पर भी मैं आपको बता देता हूँ पूर्ण लॉगिन द निर्णय सामित। यहाँ पर इसका मतलब ये है कि अगर आप अच्छे से लिखकर भेजते हैं और स्क्रीनशॉट आपको ज़रूर लगाना है और आपको अच्छे से अगर आप लिखकर भेजते हैं और यहाँ पर अच्छे से लिखकर भेजने के बाद आप यहाँ पर जब भेज देंगे तो यहाँ पर सीधे यूट्यूब जो Instagram है उसके पास पहुँच जाएगी आपकी जो समस्या होगी। और यहाँ पर आपको सेंड रिपोर्ट का ऑप्शन मिल जाएगा do not, तो यहाँ पर आपको सेंड रिपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर देख सकते हैं आप इस तरह से सेंड कर सकते हैं। जब यहाँ पर आप सेंड कर देंगे और तो Instagram के पास आपकी नोटिफिकेशन चली जाएगी और Instagram आपको आपकी जो चैट होगी वो रिकवर करके दे देगा। तो कैसा लगा आपको वीडियो आपको कमेंट में बताना है। और अगर अभी तक आपने हमारे Instagram अकाउंट को फॉलो नहीं किया तो Instagram अकाउंट को फॉलो कर लीजिए और मेरा Instagram अकाउंट भी फॉलो कर लीजिए और मेरे यूट्यूब चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, जिससे हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।